पूरी दुनिया कोरोना वारस के खिलाफ जंग लड़ रही है। भारत ने भी दो टीकों के साथ इस महामारी के खिलाफ अपने निर्णायक लड़ाई तेज कर दी है। मगर इस संकट की घड़ी में भी भारत अपने पड़ोसी देशों की मदद के लिए पीछे नहीं हटा है। दरसल सूत्रों से एक खबर आई है कि भारत अपने पड़ोसी देशों जैसे अफगानिस्तान, भूटान, बांगलादेश, नैपाल, स्री लंका, मालदीव और को कुरुना वैक्सीन की 10 मिलियन यानि एक करोड खुराग दान कर सकता है। गौर तलब है कि भारत सरकार ने भारत बायोटेक की को वैक्सीन और सेरम इंस्टिटीट की कोवी शील्ड को अपात इस्तिमाल की मदूरी दी है। जिसके बाद 16 जनवरी से भारत में टीका करन अ भूले। तन्यवाद।